महंगाई फुल, उस पर बत्ती गुल, और modi जी बोले राज्यों से सुधारो मेरी भूल। आज बिजली की जो हालत पूरे देश में हो चुकी है, स्थिति ये है कि देश के 16 राज्यों में 10 घंटे तक की कटौती चल रही है। modi जी इस पे ये मत बोलिएगा ये कांग्रेस के राज्य है और ये दूसरे रीजनल पार्टीज के हैं और ये हमारे हैं। ये 16 में लगभग 12 आपके ही हैं। उन राज्यों में 10 घंटे की कटौती चल रही है और ये कटौती अभी तो शुरुआत है, पिक्चर तो अभी पूरी बाकी है मई में। ये कटौती क्यों हो रही है इसको समझना जरूरी है। एक तो कटौती हो कि भाई आपके पास बिजली उत्पादन की क्षमता नहीं है, आपके पास रॉ मटेरियल नहीं है, पर हमारे देश में क्षमता भी है, रॉ मटेरियल भी है, पर modi जी कोयले की खदानों से कोयले को बिजली के जो उत्पादन के जो संयंत्र जहाँ लगे हुए हैं वहां तक नहीं पहुंचा पाए। आज स्थिति यह है कि देश में बहत्तर हजार मेगावाट क्षमता के कोयले के प्लांट आज बंद पड़े हैं क्योंकि उसमें कोयला नहीं है। आप और ऐसा नहीं कि कोयला हमारे देश के को, कोयलारी में नहीं है, वो वहां पड़ा है, पर modi जी ने क्या है कि उसको वहां पहुंचाने की कोई जरूरत नहीं समझी। और अभी आप उन किसी से सवाल पूछेंगे कि भाई बिजली ए, क्या संकट क्यों उत्पन्न हो गया सरकार से, तो कहेंगे हमें नहीं पता था कि अप्रैल में इतनी गर्मी पड़ जाएगी। अरे भाई आजकल तो स्मार्टफोन में अगले एक महीने का जो टेम्परेचर है उसके प्रेडिक्शन आते हैं। modi जी आपके पास नहीं है तो आप tv देखो, tv वाले रोज बताते हैं कि अगले 10 दिन में यहाँ ऑरेंज अलर्ट है, यहाँ पर, अ, इतने डिग्री टेम्परेचर रहना की उम्मीद है, भीषण गर्मी पड़ने वाली है। पर वहाँ के उन्होंने वो जानकारी नहीं ली, तो कोयला पहुँचा नहीं, कोयलों के जहाँ बिजली के जहाँ उत्पादन होता है उस कारण से आज बिजली संकट हो गया। उसका एक और नमूना आपको देता हूँ। ये मैं आज का एनर्जी एक्सचेंज का एक डाटा लेके आया हूँ, ये आज का है। इसमें सुबह के दस बज के पैंतालीस मिनट पे बिजली की मांग थी इस एनर्जी एक्सचेंज में 16,035 मेगावाट।
और बिजली कितनी पूर्ति कर रही की जा रही इस एनर्जी एक्सचेंज में? 2304 मेगावाट। मतलब मांग है सुबह के पौने ग्यारह बजे सोलह हजार पैंतीस मेगावाट और पूर्ति हो रही है 2304 मेगावाट। और मैं गारंटी लेता हूं कि जब अपन प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं इस समय मांग होगी 25,000 मेगावाट और आपूर्ति होगी 2000 मेगावाट की। और ये आपूर्ति 2000 मेगावाट की किस कीमत पर हो रही है ये देखिएगा साथियों, 12 रुपये प्रति यूनिट। राज्यों को अगर बिजली चाहिए तो 12 रुपये प्रति यूनिट पे खरीदो। दूसरा, वहां पे भी पूरी नहीं मिलेगी। मांग, डिमांड और सप्लाई का प्योर मिसमैच है, क्योंकि बहत्तर हजार मैं बहत्तर हजार चौहत्तर मेगावाट क्षमता के प्लांट देश में बंद पड़े हुए हैं। तो हमारा पहला सवाल तो ये है कि जब सबको पता है अप्रैल में गर्मी आती है, मई में भयंकर गर्मी आती है, तो ये बहत्तर हजार चौहत्तर मेगावाट के प्लांट को देश में कोयले की आपूर्ति क्यों नहीं की गई? क्यों वहाँ इन प्लांटों में मात्र 0 से 25% कोयला जो उनका स्टॉक होता है उसका मात्र 25% से कम कोयला इन प्लांटों में क्यों है? Point number one. Point number two ये है कि देश में जो कोयले की मांग है वो पिछले 15 दिन से सब कह रहे हैं कि 22 लाख टन की है। तो कोई जो कोयला को, जो कोयले की माइंस है या कोयला का मंत्रालय है वो सप्लाई मात्र 16 लाख टन की क्यों कर रहा है? हमने 15 दिन पहले भी इसके ऊपर एक छोटे से एक, एक, एक चेताया था सरकार को कि भयंकर बिजली का संकट आने वाला है, क्योंकि मांग है देश में कोयले की वो है 22 लाख टन और सप्लाई है मात्र 16 लाख टन। कोयले के मंत्री कौन है? मैं आपको गारंटी देता हूं, मुझे तो पता है और आपको भी पता होगा, पर modi सरकार के मंत्रियों को नहीं पता होगा कि कोयले के मंत्री कौन है। मैं गारंटी लेता हूं। बिजली के मंत्री कौन है मुझे पता है, पर मैं गारंटी लेता हूं कि आप में से भी कई लोगों को नहीं पता होगा कि बिजली के मंत्री, because वो बेचारे दो एसी चला के अपने ऑफिस में बैठे हैं दोनों, एक एसी इधर से उनको हवा देता है, एक एसी उधर से देता है, क्योंकि उनके यहाँ तो बिजली का संकट है नहीं, उनके यहाँ तो बिजली की कटौती है नहीं। और ग्रामीण bharat में बिजली की कटौती जो अर्बन india है उससे बहुत ज़्यादा है। आधे से ज़्यादा uttar pradesh में मात्र 4 घंटे बिजली आ रही है, आधे से ज़्यादा uttar pradesh में, क्योंकि अभी चुनाव हो गए हैं, अगले चुनाव के पहले सोचेंगे, अभी इसको छोड़ो, अभी दूसरा राज्य पकड़ो। ये तो गवर्नेंस का मॉडल है।
और आप, आपको पता था ये कोयले का संकट है। और आपको जान के आश्चर्य होगा, आप सरकार से पूछेंगे कि कोयला माइंस में है तो कोयले जो बिजली का जहां उत्पादन होता है वहां कोयला क्यों नहीं पहुंचा, तो सरकार कहेगी हमारे पास रेलवे रैक नहीं है। ये उनका उत्तर है कि रेलवे की हमारे पास रैक नहीं है। और आज मैंने सुबह पढ़ा अखबार में कि पैसेंजर ट्रेन्स को बंद करके अब मालगाड़ी से कोयले की ढुलाई होगी, कई पैसेंजर ट्रेन्स को रद्द कर दिया गया है। ये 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 इस तरह से गवर्नेंस चलता है modi जी। और आप कोई भी सवाल सरकार से पूछ लो, रोजगार क्यों नहीं है, राज्य की जिम्मेवारी है। ऑक्सीजन क्यों नहीं है, राज्यों की जिम्मेवारी है। रेमडेसिविर इंजेक्शन की कम, कमी क्यों है, राज्यों की जिम्मेवारी है। आईसीयू बेड की कमी क्यों है, राज्यों की जिम्मेवारी है। कोरोना क्यों फैल रहा है, राज्यों की जिम्मेवारी है। महंगाई क्यों हो रही है, राज्यों की जिम्मेवारी है। तेल की कीमतें क्यों बढ़ रही है, राज्यों की जिम्मेवारी है। और आज सरकार ने कह दिया कोयले का संकट क्यों है, राज्यों की जिम्मेवारी। तो आपकी क्या जिम्मेवारी है? आपकी सिर्फ एक ही जिम्मेवारी है कि आपका जो महल है वो समय पर कंप्लीट होगा या नहीं। क्या आपकी एक ही जिम्मेवारी है कि आपके जो नए जहाज आ गए उसको लेके आप दुनिया के कोई भी देश में घूमने जा सकते हो? क्या आपकी यही जिम्मेवारी है? कोई भी सवाल पूछो, राज्यों की जिम्मेवारी है। और राज्यों की जिम्मेवारी के बाद आपको जान के आश्चर्य होगा कि आज वित्त मंत्रालय ने, वित्त मंत्रालय का डाटा है, मेरा नहीं है, वित्त मंत्रालय ने कहा है कि राज्यों का 78,704 करोड़ रुपया जीएसटी का हमारे पास बकाया है। ये मैं नहीं कह रहा, modi जी की वित्त मंत्री आदरणीय निर्मला सीतारमन जी ने कहा है कि 78,704 करोड़ रुपया राज्यों का हमारे पास जीएसटी का बकाया है। जिम्मेवारी सारी राज्यों की, पैसे सब हम लेंगे, उनका जो हिस्सा है उनको समय पर देंगे नहीं। और बिजली कटौती क्यों हो रही है? क्योंकि कोयला नहीं पहुंच रहा। किसकी जिम्मेवारी? बोले राज्यों की जिम्मेवारी। अरे भाई, कोयला मंत्रालय तो bharat सरकार में होता है, क्या आपने कोई राज्य में सुना कोयला का मंत्रालय होता है? कोयला की जो माइंस है वो केंद्र सरकार के अधीन काम करती है, भारतीय रेलवे केंद्र सरकार के अधीन काम करता है। क्यों आप समय पर कोयला नहीं पहुंचा पाए? और उसका नतीजा क्या हुआ कि जो मैंने जो एनर्जी एक्सचेंज का डाटा दिया है कि सुबह पौने ग्यारह बजे आज 16,035 मेगावाट की मांग थी और आपूर्ति हो रही थी 2304 मेगावाट की, और वो भी किस रेट पे साथियों? 12 रुपए प्रति यूनिट।
ये कौन सा गवर्नेंस का मॉडल है? इस बाबत हमारे तीन प्रश्न हैं। पहला, बहत्तर हजार चौहत्तर मेगावाट क्षमता के कोयले के प्लांट जिसमें बिजली का उत्पादन हो सकता है, वो आज बंद क्यों है? क्यों वहां पे कोयले की आपूर्ति सुनिश्चित नहीं की जा सकती? पॉइंट नंबर टू, एक सौ तिहत्तर, one seventy three power plant में से 106 पावर प्लांट में कोयला मात्र क्षमता का 25% स्टॉक ही क्यों है? मतलब 61% जो कोयले के जो प्लांट है जहां कोयले से बिजली का उत्पादन होता है, वहां पर कोयला की जो स्टॉक है वो 25% से जो उनकी क्षमता है उससे मात्र 25% या उनसे कम क्यों है? नंबर तीन, कोयले की मांग जब रोजाना 22 लाख टन है तो सप्लाई मात्र 16 लाख टन ही क्यों की जा रही है? पॉइंट नंबर फोर और महत्वपूर्ण इश्यू है, मई में, और ये मैं नहीं कह रहा, ये bharat सरकार की सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी अथॉरिटी कह रही है कि मई में 2.2 लाख मेगावाट की आपका, आपकी डिमांड होगी। इस, इस समय जब 2.01 लाख मेगावाट की डिमांड है बिजली की, वो तो आप आपूर्ति नहीं कर पा रहे हो। मई में टू पॉइंट दो, दो पॉइंट दो लाख मेगावाट की डिमांड होगी, उसकी आपूर्ति के लिए आपकी क्या योजना है, देश आपसे जानना चाहता है। आप हर बात को राज्यों के हवाले करके पीछे के दरवाजे से नहीं निकल सकते।